आज आपको हम गुलाब की नई कलम तयार करने के बारे में जानकार दे रहे हैं सबसे पहले हमने कोको पिट लिए और कोको पिट में तोड़ा वर्मी कमपोश्ट खाड डाला और इसके बाद में अभी इसको मिक्स करके एक हमने पोट के अंदर डाल गया है प्लास्टिक और आप देख सकते हैं यह हमने गुलाब की टहनी लिया तो अभी इसको हमने प्रूनिंग करके अलग कर लिया है तो इस परकार से हमने इसको समतल कर दिया है बिल्कुल और समतल करके इसको बिल्कुल पैक कर दिया है और अब हम इसको इसके ट्रेयर के मदश से इसकी अलग-अलग ब्रांचे पुरूनिंग करने का काम करें इस प्रकार से हम इसकी क्रोस तीश टिगरी के कौन पर इसको काट रहे हैं इस प्रकार से काट रहे हैं इस प्रकार से हम इस प्रकार से हम ये करीब 6 इंची से एक फुट के बीच में इस प्रकार से हम इसकी ब्रांचे तयार करें और नीचे से इस प्रकार से हम इसके ट्रेयर मदश से इसको काटा हम और ये दूसरी हमने ब्रांच तयार कर लिए इस प् और यह सब Sketry के मज़च से तयार करें। ये जो ब्रांचे हैं वह आप देख सकते हैं, उगिली से छोटी साइज हो प्रजिए है, तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से इसको काट रहे ह। आप मान सकते हैं। जित प्रकार से पैन or प्रचल गलती है इसको काड़ लावा आप तीन ची लगा सकते हो जिस aquí हो इसके propag उपर तो टाजा गुबर लगा सकते हो और एसके अलावा आप नील थोता लगा सकते हो यह फिर हल्दी भी लगा सकते हैं लिक्विड हो जो हल्दी होती है उस हल्दी को पाने में भी Täँ भुपर बहुए टो इस परकार से इसके जो उपर के उसमें हम यह लगा रहे हैं तब मरे और रूपर से इसके फंच ना लगे रूट बिन प्लस तो इस परकार से हम यह लगा रहे हैं तो इस परकार से हमने करीब आठ नो जो कलम लगाई वो लगा दिये और अब इसको हम ऐसी जगे रखेंगे जहां पर आधी दूप आधी च्छाओं हो और इसमें पानी देंगे चार से पांच दिने में एक बार और भी जगह ट्रांसफर कर देंगे तो आसा करता हूं मेरे द्वारादी जान गया रहे हैं आपको बड़िया लगियो चैनल पर नहीं तो चैनल पर प्लीज सब्सक्राइब कर लिए और बेल आगन गंटियो दो है मिलते हैं ऐसे वीडियो तब तक लिए स्वस्त्री मस्त्री